चारों shankaracharya वहां पर नहीं जा रहे हैं। कारण क्या है, क्यों नहीं जा रहे हैं? किसी राग द्वेष के कारण नहीं, बल्कि शंकराचार्यों का ये दायित्व है कि वो शास्त्र विधि का पालन करें और करवाएं।
ayodhya में बने ram mandir के उद्घाटन को लेकर पूरे देश में जश्न का माहौल है। बाईस जनवरी को रामलला का प्राण प्रतिष्ठा समारोह, जिसे लेकर खूब तैयारियां चल रही हैं। इस बीच ram mandir के उद्घाटन में चारों शंकराचार्यों के शामिल होने को लेकर संशय बना हुआ है। स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद और स्वामी निश्चलानंद सरस्वती ने मंदिर के उद्घाटन समारोह में शामिल होने से मना कर दिया है। उनका कहना है कि ram mandir के कार्यक्रम में sanatan dharma के नियमों को ध्यान में रखकर नहीं किया जा रहा, वह शास्त्रों के विरुद्ध नहीं जा सकते, इसीलिए वह समारोह में शामिल नहीं होंगे। स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती ने बुधवार को हरिद्वार में साफ किया कि चारों shankaracharya ram mandir उद्घाटन समारोह में शामिल नहीं होंगे। वहीं स्वामी निश्चलानंद सरस्वती ने भी समारोह में शामिल होने से इनकार कर दिया है। हालांकि बाकी दो shankaracharya स्वामी भारती कृष्णा और स्वामी सदानंद सरस्वती की ओर से इसे लेकर कोई बयान नहीं आया है और न ही शामिल होने या शामिल नहीं होने को लेकर उन्होंने अपना रुख साफ किया है। shankaracharya ने कहा कि निर्माण कार्य पूरा होने से पहले भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा करना ठीक नहीं है। बता दें कि स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती उत्तराखंड के ज्योतिपीठ के shankaracharya हैं। उन्होंने कहा कि बाईस जनवरी को ayodhya में होने जा रहे ram mandir उद्घाटन का कार्यक्रम धर्म ग्रंथों और नियमों के विरुद्ध है। उन्होंने कहा कि ram mandir का निर्माण कार्य पूरा हुए बिना भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा करना sanatan dharma के नियमों का पहला उल्लंघन है। स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद ने कहा कि इसके लिए कोई दल जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को आधी रात को विवादित ढांचे में भगवान राम की मूर्ति स्थापित की गई थी और उन्नीस सौ बानवे में ढांचा गिरा दिया गया था, इसीलिए रामलला की प्रतिमा को दूसरी जगह विराजमान किया गया। यह सब घटनाएं किसी वजह से अचानक हुई थी, इसलिए उस वक्त किसी shankaracharya ने सवाल नहीं उठाया था, परंतु अब कोई जल्दबाजी नहीं है। हमारे पास ram mandir का निर्माण कार्य पूरा होने के लिए समय है और मंदिर का निर्माण हो जाने के बाद रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी चाहिए। स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद ने यह भी कहा कि अब हम चुप नहीं रह सकते हैं और कहेंगे कि ram mandir का काम पूरा हुए बिना उद्घाटन करना, भगवान राम की प्रतिमा को वहां विराजमान करना ठीक नहीं है। समारोह में होने वाले एंटी मोदी कहे जाने पर उन्होंने कहा कि हम शास्त्रों के विरुद्ध नहीं जा सकते हैं। वहीं जगन्नाथपुरी के गोवर्धन पीठ के shankaracharya निश्चलानंद सरस्वती जी ने कहा, मंदिर के उद्घाटन में शास्त्रों के नियमों के उल्लंघन की बात कही है। ऐसा नहीं है कि मुझसे कोई सुझाव नहीं लिया गया तो मैं नाराज हूं, लेकिन स्कंद पुराण के मुताबिक अगर नियमों और रीति रिवाजों का ठीक से पालन नहीं किया जाता है तो प्रतिमा में बुरी चीजें प्रवेश कर जाती हैं और उस क्षेत्र को नष्ट कर देती हैं। स्वामी निश्चलानंद सरस्वती ने कहा कि ram mandir के उद्घाटन के लिए उन्हें निमंत्रण मिला है, परंतु वो अभी मंदिर नहीं जाएंगे। जब sanatan dharma के मुताबिक कार्यक्रम होगा तो वो जरूर शामिल होंगे। उन्होंने बातचीत करते हुए बताया कि वो अयोध्या आते जाते रहते हैं। वर्तमान में जहां रामलला हैं वहां माथा टेकने भी जाते हैं और वह दोबारा भी जाएंगे, परंतु सही समय आने। बाकी दो शंकराचार्यों की तरफ से ram mandir के उद्घाटन समारोह में शामिल होने को लेकर रुख साफ नहीं किया गया है। स्वामी भारती कृष्णा दक्षिण भारत के चिकमंगलुरु स्थित श्रृंगेरी मठ के shankaracharya हैं, जबकि सदानंद सरस्वती जी पश्चिम में गुजरात के द्वारका में शारदा मठ के shankaracharya हैं। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने कहा कि ram mandir रामानंद संप्रदाय का है, शैव शाक्य और सन्यासियों का नहीं। चंपत राय के द्वारा कहा गया कि मंदिर का निर्माण तीन फ्लोर में किया जा रहा है और फर्स्ट फ्लोर का काम पूरा हो चुका है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा यही गर्भगृह में की जाएगी, जिसके लिए तैयारियां चल रही हैं। बाईस जनवरी को ram mandir का उद्घाटन होगा और रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी। बता दें कि आने वाले बाईस तारीख को प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा प्रधानमंत्री मोदी के कर कमरों के द्वारा की जाएगी। उस दिन अयोध्या में भारी भीड़ होने की भी अनुमान लगाई जा रही है।
चारों shankaracharya वहां पर नहीं जा रहे हैं। कारण क्या है, क्यों नहीं जा रहे हैं? किसी राग द्वेष के कारण नहीं, बल्कि शंकराचार्यों का ये दायित्व है कि वो शास्त्र विधि का पालन करें और करवाएं। अब वहां पर शास्त्र विधि की उपेक्षा हो रही है। सबसे पहली उपेक्षा क्या है कि मंदिर अभी पूरा बना नहीं और प्रतिष्ठा की जा रही है। कोई ऐसी परिस्थिति नहीं है कि अपने को अचानक कर देना पड़े। ये हमको कहना ही पड़ेगा पूछे जाने पर कि ये ठीक नहीं है। अब यही हम कह रहे हैं तो हमको कहा जा रहा है कि ये लोग तो विरोधी हैं, एंटी मोदी हैं। इसमें एंटी मोदी की क्या बात है? हम एंटी मोदी नहीं है, लेकिन हम एंटी धर्मशास्त्र भी नहीं होना चाहते। धर्मशास्त्र के अकॉर्डिंग ही हम स्वयं चलना चाहेंगे और अपनी जनता को भी चलाना चाहेंगे, क्योंकि हमको धर्मशास्त्र से पुण्य पाप का बोध होता है। राम हैं ये किसने हमको बताया? हमारे धर्म।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।